हाथों की हथेलियों और पैरों के तलवों की जलन और सूजन को जड़ से ख़त्म करने का बेहतरीन सा उपाय आपको मैं बता रही हूँ दोस्तों। अगर आपने ये उपाय एक बार बताए गए तरीके से अपना लिया ना, तो चाहे आप तीन साल से ही परेशान क्यों ना हो, हाथों और पैरों की जलन से आपको एकदम आराम आने वाला है। इस नुस्खे से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, क्योंकि ये जो नुस्खा है ना दोस्तों, ये अपनाया हुआ और फिर मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ, एकदम ठीक कर देगा आपकी, चाहे हाथों की हथेलियों में जलन कर रहा हो या फिर आपके पैरों के तलवों में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो चावल होते हैं ना, बड़े काम की चीज़ है दोस्तों, तुरंत फायदा मिलेगा आपको पाँच मिनट में। जो पहला नुस्खा है ना, ये हमारा इसलिए है कि जो अभी पैरों के तलवों और हथेलियों की जलन से परेशान है ना, वो इसे अपनाकर तुरंत पाँच मिनट में राहत पा सकते हैं। लेकिन जिनको ये समस्या जड़ से ख़त्म करनी है ना, तो आप ये समझिए सालों पुरानी समस्या सिर्फ पंद्रह दिन में आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो ऐसा आपको मैं नुस्खा बता रही हूँ। जो आप चावल देख रहे हैं ना, आपको चावल लेने हैं, चावल ले सकते हो या फिर आपके पास चावल का आटा रखा है ना, तो आप आटा ले सकते हो। आटा लेंगे तो आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जो ये पहला नुस्खा आपको बता रही हूँ ना, ये सिर्फ आपको शुरुआत में चार पाँच दिन करना है, लंबे समय तक आपको नहीं करना है। चावल ले रहे हैं तो ग्राइंडर जार में पीस कर आप उसका पाउडर बना ले, और इसका रेडीमेड पाउडर भी आप ले आते हैं तो आसानी से मिल जाता है बाजार में। आप इतना ले आए, पचास ग्राम भी ले आए तो आपका काम बन जाएगा इतने में। तो यहाँ पे आपको एक से डेढ़ चम्मच चावल का आटा लेना है और इसमें आपको नॉर्मल टेम्परेचर का पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेना है इस तरीके का। आप देख रहे हैं ना, एकदम पानी के जैसा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। ऐसा होना चाहिए कि जब ये एक आध घंटे आप रखेंगे ना तो फूल कर बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। बस इसी तरीके का आपको इसको घोल कर रखना है। अगर आप घर में ही चावल पीस कर बनाएंगे ना तो ये थोड़ा सा दरदरा सा पीस कर तैयार होता है, बारीक नहीं होता है बहुत। तो इसको भीगने में टाइम लगेगा और आप रेडीमेड आटा लेते हैं वो तुरंत ही भीग कर तैयार हो जाता है दस मिनट के अंदर। अब इसको हम साइड में रख देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद में इसको देखेंगे। जब तक मैं आपको यहाँ पे एक और बड़ी ऐसी जानकारी दे देती हूँ। जैसे आप रोज़ाना चावल बनाते हैं ना घर में और चावल को धोते हैं, तो उसमें से आपने देखा होगा कि जब हम चावल को पानी डालकर धोते हैं मसल कर, तो सफ़ेद सा पाउडर सा निकलता है, पानी जो है पूरा सफ़ेद हो जाता है। तो उस पानी को आप फेंकने की बजाय किसी बड़े बर्तन में डालकर रख लें, जिनको ये समस्या होती है हाथों पैरों में जलन वाली, डालकर रख लें और शाम को सोने से पहले उस पानी में थोड़ा सा पानी और मिला लें आप।
जैसे दो तीन बार तो आपने चावल धो लिया, वो पानी निकाल लिया और थोड़ा सा पानी और मिला लें। नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेना है, ना गर्म करना है पानी को, ना आपको बहुत ज़्यादा ठंडा करने की उसको ज़रूरत है। नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेना है। इतना कर लें कि आप अपने पैरों को उसके अंदर अच्छे से डुबा कर रख सकते हैं। आधे घंटे डुबा कर रखें, आप ये काम रोज कर सकते हो, आपको तुरंत राहत मिलेगी, चाहे कैसी ही भयंकर जलन होती हो आपके तलवों में, आपको नींद अच्छी आएगी रात भर दोस्तों। और जिनके यहाँ चावल नहीं बनते हैं रोजाना, ये पानी नहीं ले पाते हैं वो, तो इस तरीके से मैंने आपको जो ये पेस्ट बनाना बताया है, आप ये बनाकर इस्तेमाल कर सकते हो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको दूसरा नुस्खा बता रही हूँ जिससे कि आप हाथों और पैरों की जलन को जड़ से ख़त्म कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो एलोवेरा जूस आता है ना, किसी भी ब्रांड का ले लें, यहाँ पे मैं किसी भी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, सिर्फ आपको मैं दिखा रही हूँ। इस तरीके से ये आपको एक लीटर की बोतल मिलेगी दोस्तों, आप आयुर्वेद के स्टोर से ले आए, किसी भी स्टोर से। पैरों और हाथों की हथेलियों की जलन को ठीक करने के साथ साथ ये आपके हाजमे के लिए, स्किन के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए फ़ायदेमंद है। इससे आपका कोई भी नुकसान जो है नहीं होता है। तो लेना किस तरीके से है, कितनी मात्रा में आपको लेना है, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ। जो खाना खाने की आपकी चम्मच होती है ना, छोटी चम्मच, तीन चम्मच भरकर, यानी 10 से 15 एम एल, इस तरीके से आप किसी कप में या कटोरी में अलग से निकाल लें और बाकी को ढक्कन लगा के रख दें। अब 15 एम एल जैसे आपने, मैं तो ये बोलूँगी शुरुआत में आप 10-10 एम एल से शुरुआत कर दें और बाद में आप 5-7 दिन के बाद 15 एम एल तक ले सकते हो। अब जितना आपने 10 एम एल अगर एलोवेरा जूस लिया है तो 10 एम एल ही इसके अंदर आप पानी मिक्स करें। 15 एम एल एलोवेरा जूस लिया है तो 15 एम एल ही इसके अंदर पानी आप मिक्स करें, यानी कि बराबर मात्रा में इसमें पानी मिक्स करना है। अब इसको लेने का टाइम, ये आपको दोनों टाइम लेना होगा। जैसे अभी हमने माप के लिया है ना, इसी तरीके से 15-15 या 10-10 एम एल सुबह शाम बराबर मात्रा में पानी मिक्स करके सुबह आप इसे खाली पेट लेंगे और शाम को आप इसे खाना खाने के एक घंटे पहले लेंगे, यानी कि जब खाली पेट होगा थोड़ा तभी लेंगे। लेकिन सुबह आपको सुबह उठकर फ्रेश होने के बाद में ये ही लेना है मिक्स करके। आप एक बोतल ख़त्म होने तक, जो आपने एक लीटर की बोतल ली है ना, बस इतने दिन इसे बताए गए तरीके से दोनों टाइम लेना। आप देखेंगे चाहे सालों से आप परेशान हो इस समस्या से, 15-20 दिन में जड़ से ठीक, दोबारा होने वाली ही नहीं है आपको ये कभी। अब जो हमने चावल का आटा मिक्स करके रखा था ना, उसको किस तरीके से यूज करेंगे। ये जो नुस्खा है ना चावल का आटा, ये वाला आपको 10-15 मिनट भिगोना ज़रूर पड़ेगा। अगर आप इसे तुरंत मिक्स करके इस्तेमाल करेंगे ना तो उतना फ़ायदा नहीं करेगा, क्योंकि इसका पानी जो है अलग हो जाएगा और चावल का जो आटा है वो अलग हो जाएगा। इसलिए आप इसे 10-15 मिनट भीगने के लिए रख दें, जिससे कि ये एक सार हो जाए, स्मूथ सा तैयार हो जाए। फिर उसके बाद में आप इस तरीके से, ये जो है ना मैं आपको बता रही हूँ, ये आपको सिर्फ शाम को करना है, दिन में नहीं करना है। अपने पैर की जो पगथलियाँ हैं ना, तलवे हैं, पूरे पैरों पे लगा ले। सूजन में भी फ़ायदा करेगा आपको। किसी किसी को क्या होता है, काफ़ी समय से जलन होती आ रही है ना तलवों में या तेलियों में, तो स्वेलिंग सी आ जाती है, लालिमा छा जाती है, तो उसमें ये बेहद फ़ायदा करेगा और आप देखेंगे तुरंत राहत मिलेगी आपको जलन में। इस तरीके से आपको ये हाथों पे भी लगा लेना है और पैरों के तलवों पे भी। खाना खाने के बाद में और सोने से पहले जब आप अपना मोबाइल या टीवी वगैरह देखते हैं ना, उस टाइम एक बार की लेयर सूख जाए, ऊपर से जो बचा हुआ पेस्ट है आप उससे दोबारा से इस तरीके से गीला कर ले, एक आध घंटे के लिए लगा कर रखें और उसके बाद में आप पैरों को नॉर्मल पानी के साथ में धोकर सो जाएं। आपको पूरी रात अच्छी नींद आएगी, जलन जो है परेशान नहीं करेगी। इसी तरीके से रोज़ाना शाम को आपको ये 5-7 दिन लगातार कर लें, जब तक कि आपको एलोवेरा जूस फ़ायदा करता है। क्योंकि कोई भी देसी नुस्खे अपनाते हैं ना, वो एकदम से फ़ायदा नहीं करते हैं, तो उनके लिए आपको जड़ से ख़त्म करने के लिए या तुरंत फ़ायदा करने के लिए थोड़े अलग-अलग से नुस्खे अपनाने होते हैं, जिससे आपको राहत मिल सके। तो यहाँ पे ये आपको सप्ताह भर कर लेना है और बाकी का आपको पूरी बोतल जो है ख़त्म कर लेनी है। आपका जो तलवों की जलन और सूजन की समस्या है ना, जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। आप अगर आप इस नुस्खे को अपनाते हैं, आपको फ़ायदा होता है, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया हो ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।